Hello friends, आज हम बनाने जा रहे हैं पंजाब की फेमस Maa ki dal. इसके लिए काली उड़द की दाल को रात भर पानी में भिगो कर रख दें। अब इस दाल को कुकर में डालकर तीन से चार गिलास पानी डालें। यह पंजाब की एक फेमस दाल है, जिसे काली उड़द के नाम से भी जाना जाता है और इस दाल को लोग chawal के साथ खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। इस तरह कुकर में पानी डालकर इसमें एक से दो चम्मच नमक डालेंगे। अब कुकर का ढक्कन लगाकर इसे गैस या इंडक्शन पर मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए रख देंगे। इस दाल में 10 से 12 सीटियाँ लगाएंगे क्योंकि इस दाल को पकने में ज़्यादा टाइम लगता है। अब हम कुकर खोलकर देखते हैं कि हमारी दाल पक चुकी है कि नहीं। दाल तो अच्छे से पक चुकी है। अब हम दो प्याज को काट लेंगे। पाँच से छः कलियां लहसुन और अदरक को भी पतला पतला काट लेंगे। एक से दो हरी मिर्च भी काट लेंगे। इस तरह सबको चॉप कर लेंगे। अब कढ़ाई में एक टेबलस्पून सरसों का तेल डालेंगे। तेल पकने पर एक चम्मच जीरा डालें। एक से दो साबुत लाल मिर्च डालकर इसे चलाएं। जब जीरा और साबुत लाल मिर्च चटकने लगे तो इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को डालें और इन सबको हल्का ब्राउन होने तक चलाते रहें। जब यह पक जाए तो इसमें कटा हुआ प्याज डालें और प्याज डालकर इसे थोड़ी देर के लिए चलाएं। अब इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालकर थोड़ी देर के लिए चलाएं। एक चम्मच हल्दी पाउडर डालें और इसे थोड़ी देर के लिए चलाएं। थोड़ी देर चलाकर इसमें एक चम्मच चुकंदर का पाउडर डालें और इसे थोड़ी देर के लिए पकाएं। हमारा मसाला लगभग पक चुका है। अब इस स्टेज में इसमें गरम मसाला डालें और इसे चलाकर इसमें उबली हुई दाल डाल दें। दाल डालकर इसे थोड़ी देर के लिए कढ़ाई में ऐसे ही चलाते रहें ताकि हमारी दाल अच्छे से घुल जाए, क्योंकि यह दाल थोड़ी गली हुई ही अच्छी लगती है। अब इसे तीन से चार मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। चेक कर देखेंगे कि हमारी दाल बन गई है कि नहीं। हमारी दाल बनकर रेडी हो चुकी है। अब इस दाल को सर्विंग बाउल में शिफ्ट कर देंगे।
दाल तो देखने में बहुत स्वादिष्ट लग रही है। चलो हरा धनिया डालकर थोड़ा इस दाल का टेस्ट और बढ़ा दें। इस तरह हरा धनिया डालकर हमारी दाल पूरी तरह से सर्व करने के लिए रेडी हो चुकी है। चलो इस दाल को चावल के साथ खा के देखते हैं, यह दाल कैसी लगती है। चटनी लगाकर तो इस दाल का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। आप भी इस दाल को ट्राई करना और मुझे बताना कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी।